नमस्कार दोस्तों, एक बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज सामने आई है डिफेंस के पर्सपेक्टिव से। मैं आपको बता दूं कि जब भी यहां पर सबमरीन्स की हम बात करते हैं या फिर इवन आप एयरक्राफ्ट कैरियर के बारे में बात करते होंगे तो यहां पर काफी लंबा समय लग जाता है, उसका ट्रायल होता है, काफी सारी चीजें देखी जाती हैं और फाइनली जाकर यहां पर इंडक्ट किया जाता है। तो आज जब हम बात कर रहे हैं indian navy के बारे में तो तीसरा स्कॉर्पियन जो सबमरीन है उसको इंडक्ट कर लिया गया है, मतलब कि ट्रायल वगैरह हर एक चीज कंप्लीट हो गया है। अब उसको जो हमारी indian navy है प्रॉपर तरीके से ऑपरेट कर सकती है। यहां पर आप न्यूज भी देख सकते हो, INS Karanj India's third Scorpene submarine commission by Indian Navy. तो I am sure कि आपने प्रोजेक्ट 75 के बारे में सुना होगा। तो ये एग्जैक्टली है क्या, इसके तहत हम क्या बना रहे हैं, किस तरह के सबमरीन बना रहे हैं, ये वाला जो सबमरीन है इसकी क्या खास बात है। और करंज मैं आपको बता दूं कि ये पहले भी हमारे पास सबमरीन हुआ करती थी जो 1971 के वॉर में पाकिस्तान और भारत के बीच में यहां पर काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था, इसके बारे में भी देखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी ही, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और जैसा कि आपको पता है कि यूपीएससी का नोटिफिकेशन आ चुका है, आप अपनी प्रिपरेशन को और बेटर करना चाहते हैं तो study iq का यूपीएससी कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से जितनी भी इंपॉर्टेंट चीजें हैं वो आपको यहीं पर उपलब्ध करा दी जाएंगी, सभी चीज एक जगह आपको उपलब्ध हो जाएगा। तो यहां पर आप सबसे पहले देखते हैं दोस्तों एग्जैक्टली हुआ क्या है। तो वेडनेसडे की बात है जब यहां पर हमारी indian navy ने थर्ड स्कॉर्पियन, इसका मतलब क्या हुआ कि पहले के जो दो यहां पर सबमरीन थे इस पर्टिकुलर क्लास में, स्कॉर्पियन क्लास में, इसको ऑलरेडी इंडक्ट किया हुआ था, यहां पर तीसरा हमने फर्दर इंडक्ट कर दिया है और इसका नाम ध्यान रखिएगा INS Karanj. मैं आपको एक एक करके सारे नाम बताऊंगा ताकि आपके exam पॉइंट ऑफ व्यू से कोई भी दिक्कत ना हो। लेकिन इसको कमीशन किया गया है by former navy chief admiral VS Shekhawat. VS Shekhawat बहुत इंपॉर्टेंट पर्सन है। मैं आपको बता दूं कि जो पहले वाला हमारा INS Karanj था जो हमने यूएसएसआर से परचेज किया था और वो 2003 तक चला था, उसको यहां पर ऑपरेट किया गया था वीएस शेखावत जी के द्वारा। तो इन्हीं के द्वारा ये जो एक तरह से इनॉग्रेशन आप कह सकते हो, कमीशनिंग जो है वो आपका फॉर्मर नेवी चीफ के द्वारा ही किया गया है। अब हम यहां पर आते हैं कि जो स्कॉर्पियन क्लास की हम बात कर रहे हैं, इसके तहत मैं आपको बता दूं टोटल 6 सबमरीन यहां पर बिल्ड किया जा रहा है मेक इन इंडिया के तहत, मतलब भारत के अंदर ही यहां पर जो मझगांव डॉक आपने सुना होगा मुंबई के अंदर, उन्हीं के द्वारा यह बनाया जा रहा है। तो जो सबसे पहला वाला सबमरीन था इसका नाम याद रखना आईएनएस कलवरी। तो आईएनएस कलवरी को ऑलरेडी दिसंबर 2017 में कमीशनिंग की जा चुकी है उसकी ऑलरेडी। फिर दूसरा है आपका ins khanderi, ये भी आपका सितंबर 2019 में किया जा चुका है। और फाइनली मैंने आपको बता दिया जो तीसरा है आपका INS Karanj, ये आपका वेडनेसडे को अभी किया गया है। फिर नेक्स्ट यहां पर जो बाकी के तीन बचे हैं वो आगे आने वाले समय में जल्द ही कर दिए जाएंगे। आप देख सकते हो जो फोर्थ वाला है इसका नाम है आईएनएस वेला, ये नाम आप ध्यान रखिएगा। ये ऑलरेडी वाटर में उतर, उतर चुका है, 2019 में इसको ऑलरेडी उतारा जा चुका था। इसके अलावा जो पांचवां वाला है वजीर, ये भी उतारा जा चुका है नवंबर 2020 में, जस्ट चार महीने पहले की बात है। तो ये तो दोनों हैं, चौथा और पांचवां, ये ऑलरेडी सी ट्रायल में चल रहा है और बहुत ही जल्द हमारी indian navy में जिस तरह से ये वाला किया गया है INS Karanj, वैसे ही इनको भी इंडक्ट कर दिया जाएगा। और जो सिक्स्थ वाला है वो अभी मैन्युफैक्चरिंग के फेज में है, यहां पर आउटफिटिंग वगैरह एडवांस स्टेज में जा चुका है ऑलरेडी, और टोटल बताया जा रहा है कि 2022 तक ये सारी चीजें कंप्लीट हो जाएंगी। लेकिन यहां पर नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि ये जो स्कॉर्पियन क्लास सबमरीन है इसका अर्थ क्या है बेसिकली। तो मैं आपको बता दूं कि विश्व में इस समय जो सबसे एडवांस्ड कन्वेंशनल सबमरीन्स की हम बात करें, देखो कन्वेंशनल आपने सुना होगा एक न्यूक्लियर पावर्ड सबमरीन होता है, राइट, हम उसकी बात नहीं कर रहे हैं। कन्वेंशनल का मतलब ये होता है जो डीजल इंजन से सबमरीन चलती हैं। तो जो स्कॉर्पियन क्लास सबमरीन है आपके exam में आ सकता है, क्या ये न्यूक्लियर पावर्ड से चलती है? नहीं, ये डीजल इंजन से चलती है। और विश्व की बताया जाता है कि सबसे एडवांस टेक्नोलॉजी के माध्यम से इसको यहां पर बनाया गया है। सुपीरियर स्टेल्थ फीचर्स आपको देखने को मिलेंगे। स्टेल्थ फीचर्स का मतलब है कि आपने देखा होगा रडार सिस्टम के थ्रू यहां पर पता लगा दिया जाता है एनिमी के द्वारा कि कौन सा सबमरीन उनके आसपास है। जब भी कोई लड़ाई होती है, कोई भी चीज होता है, तो स्टेल्थ फीचर का मतलब यह हुआ कि उतने आसानी से यहां पर हमारी जो सबमरीन है उसको पता नहीं लगाया जा सकता। तो यह फीचर हो गया। इसके अलावा कई सारे साइलेंसिंग टेक्निक हैं, जैसे कि जो नॉइस लेवल वगैरह है इसमें कम देखने को मिलेगा। इसके अलावा प्रिसीजन गाइडेड वेपन्स जो हैं, जो मिसाइल्स वगैरह होते हैं, वो भी इसके अंदर फिट किए जा चुके हैं। ये बेसिकली काम किस में आएगा, आपके exam में ये भी आ सकता है किस चीज में काम आएगा, तो सर्वेलेंस के पर्पज से काम आएगा। जो हमारी समुद्र है इतना बड़ा इंडियन ओशियन, इंटेलिजेंस गैदरिंग के तौर पर, एंटी सबमरीन अगर कोई वॉरफेयर होता है, दूसरे को अटैक करना है, या फिर एंटी सरफेस वॉरफेयर मतलब कि कोई शिप है, जहाज है बड़ा, उसको अटैक करना है। इसके अलावा जो माइन लेइंग के ऑपरेशन होते हैं, देखिए लैंड पर माइंस आपने सुना होगा, वैसे ही सी के अंदर इस तरह के माइंस लगाए जाने पड़ते हैं जब भी यहां पर कोई वॉर की समस्या आती है, ताकि कोई, कोई सामने वाला अगर सबमरीन आ रहा है तो उसको हम ब्लास्ट कर सकें। तो इस तरह के जो माइंस हैं उसको सी माइंस कहते हैं। तो ये भी लगाने में जो है ये सबमरीन मदद करेगा। इनफैक्ट इसके अलावा आपने सुना होगा टॉर्पीडो के बारे में। टॉर्पीडो बेसिकली अगेन जो समुद्र वगैरह के थ्रू यहां पर रॉकेट की तरह होता है वो आपका लॉन्च किया जाता है। तो इसके अंदर छह टॉर्पीडो जो लॉन्चिंग ट्यूब्स हैं वो इस सबमरीन्स के अंदर आपको देखने को मिलेंगे। अट्ठारह हैवी वेपन्स है, मतलब कि ओवरऑल आप कह सकते हो कि बहुत ही एडवांस टेक्निक का जितने भी चीजें चाहिए होती हैं आज के डेट में जो मॉडर्न सबमरीन्स हैं वो सभी आपको ये स्कॉर्पियन क्लास में देखने को मिलेगा। और इसी के लिए आप देख सकते हो कि यहां पर इनफैक्ट अगर हम स्पीड की बात करें तो करीब ट्वेंटी नॉट्स जो है इसकी हाईएस्ट स्पीड आपको देखने को मिलेगी। और ये जो सबमरीन है करीब इक्कीस डेज तक, इक्कीस दिन तक पानी के नीचे रह सकता है। कितने डेप्थ तक जा सकता है? तीन सौ पचास मीटर से भी नीचे डेप्थ तक ये सबमरीन जो है वो जा सकता है। और ये बनाया किसके, डिजाइन किसके द्वारा किया गया है, याद रखना, जो French naval ship building firm है डीसीएनएस, इनके द्वारा डिजाइन किया गया है in partnership with Spanish ship building firm है नवंटिया। तो इन दोनों के द्वारा इसको डिजाइन किया गया है। लेकिन ये जो छह सबमरीन मैंने आपको बताया ये सब भारत के अंदर ही बनाए जा रहे हैं। ऐसा नहीं है कि हम, क्योंकि टेक्नोलॉजी वगैरह ट्रांसफर के माध्यम से इसको हमने भारत के अंदर ही बनाया जा रहा है। अब यहां पर एक और चीज आता है कि इसकी सबसे स्पेशल क्या चीज है, जो करंज है इसके अंदर सबसे स्पेशल चीज जैसे कि सेंसर हो गया, वर्ल्ड का बेस्ट सेंसर इसके अंदर मिला है। इसके अलावा जो मैनेजमेंट सिस्टम है वो इंटीग्रेटेड तौर पर बनाया गया है ताकि जो कम्युनिकेशन है वो अच्छे से हो सके। इसके अलावा centralised propulsion and machinery control वगैरह सभी चीजें दी गई हैं। और यहां पर इसका जो डीजल इंजन है वो इतना ज्यादा पावरफुल है कि बहुत ही क्विक क्विकली यहां पर चीजों को चार्ज कर सकता है, ताकि जो स्टेल्थ फीचर्स हैं, जो मैंने बताया ना कि हमें बचना है एनिमी से यहां पर कि उसको पता ना लग सके हमारा कहां पर है, उसको एक तरह से पावर करता है। इसके अलावा मैं आपको बता दूं, आगे इसके बारे में और डिटेल में बताऊंगा कि आगे फ्यूचर में जब हमें इसके अंदर एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्सन लगाना है उसकी भी फैसिलिटी दी गई है कि हम उसको भी इसके अंदर लगा सकते हैं। मैं, मैं इसके ऊपर आऊंगा वापस क्योंकि वो बहुत ही इंपॉर्टेंट फीचर है। और यहां पर मैं जैसा कि बता रहा था कि पूरे विश्व में जितने भी सबमरीन है उसमें से ये सबसे क्वाइट है, मतलब कि बहुत ही ये आवाज नहीं निकलता, जिसकी वजह से यहां पर एनिमी को पता नहीं लग पाएगा। और इसीलिए आप देख सकते हो कि यहां पर जो कमांडिंग ऑफिसर हैं कैप्टन गौरव मेहता, उन्होंने कहा है कि ये एक तरह से मेक इन इंडिया का काफी बड़ा नमूना है और हमने इसको एक तरह से बच्चे की तरह देखा है और बड़े होते हुए अब यहां पर वॉर वेपन की तरह हम इसको देख पा रहे हैं, ऐसा यहां पर बताया गया। अब यहां पर हम आते हैं कि ये जो प्रोजेक्ट 75 आई है जिसके तहत ये जो सिक्स जन, लेटेस्ट जनरेशन वाले अटैक सबमरीन्स बनाए जा रहे हैं, और ये आपको मैंने बता दिया ऑलरेडी कि 2022 तक कंप्लीट हो जाएंगे। तो ये जो प्रोजेक्ट 75 आई है ये आपको ध्यान रखना है। इसी के तहत ये टोटल जो छह है वो बनाए जा रहे हैं, किसके द्वारा, मझगांव डॉक इन मुंबई। लेकिन यहां पर जो मैं आपको बता रहा था ना एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्सन, बेसिकली क्या होता है कि अगर जो न्यूक्लियर सबमरीन है उसको ऊपर आने की जरूरत नहीं पड़ती। सबमरीन क्या है, समुद्र के नीचे चल सकता है। तो यहां पर क्या होता है कि डीजल इंजन होने की वजह से, क्योंकि ये डीजल कन्वेंशनल इंजन वाला है ये, तो डीजल इंजन के लिए यहां पर क्या होता है कि आपको एयर की आवश्यकता होती है, और एयर के लिए आपको क्या करना है, वापस से सरफेस पर जाना है और वहां से एयर जो है वो ले लेगा और फिर वापस आप नीचे 21 दिन तक रह सकते हो। लेकिन अगर सपोज मैं कहता हूं कि 40 दिन तक रहना है, 50 दिन तक रहना है अगर समुद्र के नीचे, तो कैसे हो पाएगा? तो यहां पर डीआरडीओ के द्वारा ये वाला सिस्टम बनाया जा रहा है जिसका नाम है एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्सन सिस्टम। अगर हम इसको फिट कर देते हैं सबमरीन्स के अंदर तो बहुत लंबे समय तक यहां पर सरफेस पर आने की जरूरत नहीं है, जिसकी वजह से एनिमी हमें पहचान नहीं पाएगा। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है। बताया जा रहा है कि 2022-23 तक इसको लगाना स्टार्ट कर दिया जाएगा हमारे जो ये, ये जो सबमरीन्स बनाए गए हैं इसमें। तो I hope कि इससे रिलेटेड जितनी भी जानकारी थी मैंने दे दिया है। जाने से पहले एक और इंपॉर्टेंट मैं आपको बता देता हूं करंज के बारे में, क्योंकि मैंने आपको बताया कि पहले भी सबमरीन था वो आपका ऑलरेडी खत्म हो चुका है, अब हम वापस से इस सबमरीन का नाम करंज रखे हैं। तो जो पहले वाला था वो हमने यूएसएसआर से परचेज किया था, ऑल्दो 1959 से बातचीत चल रही थी, लेकिन 1964 में जाकर फाइनली हमें ये परमिशन मिल गई थी सोवियत गवर्नमेंट से कि हम खरीद सकते हैं। और ये कौन सा क्लास है, जैसे कि ये स्कॉर्पियन क्लास है, लेकिन ये वाला क्लास का नाम था फॉक्सट्रॉट क्लास। इसके तहत चार यहां पर हमें सबमरीन जो है खरीदा था, जिसमें से एक आपका था करंज। और इसके तहत आप देख सकते हो इन्होंने 1970-71 के वॉर में काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था इस वॉर को जिताने में। और ये 34 इयर्स तक इसने यहां पर सर्व किया, करीब 2003 तक आप देख सकते हो इसने indian navy को सर्व किया था। और क्योंकि इतना ज्यादा ये फेमस हो गया था रिकॉग्नाइज करने के लिए, इवन जो इसके वीर चक्र भी हमने यहां पर सम्मानित किया था वीएस शेखावत को, जिन्होंने आज इसको कमीशनिंग की है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है। आई होप कि इस वीडियो के माध्यम से ये जो पूरा करंज के बारे में जितनी भी इंपॉर्टेंट चीजें हैं वो मैंने आपको बता दिया है। जाने से पहले यहां पर मैं आपके लिए क्वेश्चन लेकर आया हूं। आपने गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस के बारे में सुना होगा, राइट? तो यहां पर सरकार ने फर्स्ट वर्जन, सेकंड वर्जन, यहां पर जो थर्ड वर्जन लॉन्च किया है ये कौन से मिनिस्ट्री के द्वारा किया गया है? ये वाला जो गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस है, क्या आप मुझे बता सकते हो? इसका जो राइट आंसर है मैं हमेशा की तरह अपने इंस्टाग्राम पर तो डालूंगा ही, अगर आप इंस्टा पे नहीं हो कोई बात नहीं, आप टेलीग्राम से आप इसका राइट आंसर ले सकते हैं। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेस करना चाहते हैं, study iq ऐप पर जा सकते हैं। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.